Hello friends, welcome back to the channel. हम कर रहे थे चैप्टर सिक्स फ्रिक्शन, जिसमें हम फ्रिक्शन का कंसेप्ट पढ़ चुके थे और हमने इसमें दो आर्टिकल्स देखे थे। जो फर्स्ट आर्टिकल था उसमें ये था कि लिस्ट फोर्स हमें कितनी अप्लाई करनी पड़ेगी किसी भी हैवी बॉडी को ड्रैग करने के लिए, और सेकंड आर्टिकल में हमने देखा कि कितना ग्रेटेस्ट इंक्लिनेशन यानी कि कितना ग्रेटेस्ट एंगल हमें बनाना पड़ेगा किसी भी बॉडी को इक्विलिब्रियम में रखने के लिए, और वो ग्रेटेस्ट एंगल था एंगल ऑफ फ्रिक्शन के इक्वल। और यहाँ से दो केस अराइज हुए कि अगर ये एंगल एंगल ऑफ फ्रिक्शन से ज़्यादा हो जाता है तो हमारी बॉडी क्या करेगी, स्लाइड डाउन यानी कि नीचे की तरफ मूव करेगी, और अगर इससे लेस रहता है तो बॉडी नीचे भी जा सकती है और ऊपर भी जा सकती है। ठीक है, तो जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो इसी पे बेस्ड है। देखिए वो क्या है। A heavy body is placed on a rough inclined plane of inclination alpha greater than the angle of friction. एक बॉडी है, प्लेन कैसा है, रफ इंक्लाइंड है, एंगल जो एंगल है वो किस क्या है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन से बड़ा है। Being acted upon by a force, force क्या दे रखी है अभी इस वाले आर्टिकल में आपको फोर्स की कोई डायरेक्शन नहीं बताई हुई थी, तो हमने जनरल फोर्स लिया था। इस वाले आर्टिकल में आपको कहा है कि जो फोर्स है वो parallel to the plane act कर रही है and along a line of greatest slope to find the limit between which the force must lie. आपको क्या निकालनी है, आपको लिमिट्स निकालनी है, वो लिमिट्स निकालनी है कि जिस लिमिट के बीच में आपकी जो फोर्स है वो क्या रहे, इक्विलिब्रियम में रहे। जैसे कि हमने फोर्स अप्लाई किया टेन ट्वेंटी, तो जैसे कि टेन फोर्स अप्लाई अगर मैं करती हूँ तो बॉडी क्या कर रही है, स्लाइड डाउन कर रही है। टेन से कम अप्लाई करती हूँ तो बॉडी नीचे की तरफ मूव कर रही है। अगर मैं टेन अप्लाई करती हूँ तो वो इक्विलिब्रियम में रह रही है। ट्वेंटी अप्लाई, इलेवन कर दिया मैंने, ट्वेल्व कर दिया, थर्टीन कर दिया, ट्वेंटी कर दिया, तो ऐसे करते करते एक बॉडी की लिमिट, उस बॉडी की एक फोर्स की लिमिट आ जाएगी कि जिसके बाद वो क्या करेगी, या तो वो नीचे मूव करना स्टार्ट कर जाएगी या फिर वो ऊपर मूव करना स्टार्ट कर जाएगी, है ना। तो हमें इसमें वो लिमिट्स ही निकालनी है। तो इससे हमारे पास दो केस अराइज होंगे कि बॉडी उस पॉइंट पे है कि उस पॉइंट के बाद अगर हम उसकी वैल्यू को इंक्रीज़ करते हैं तो बॉडी ऊपर की तरफ मूव करना शुरू हो जाए, या फिर बॉडी उस पॉइंट पे है कि अगर उस वैल्यू से अगर हम उस पॉइंट को डिक्रीज़ करते हैं तो हमारी जो बॉडी है वो नीचे की तरफ मूव करने स्टार्ट हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन में पहला केस हम देखते हैं क्या, let the body be on the point of moving up the plane, कि बॉडी उस पॉइंट पे है कि उस पॉइंट से अगर मैं वैल्यू को हम बढ़ाएंगे तो बॉडी मूव कर जाएगी ऊपर की तरफ। तो वही बात है, पहले सबसे पहले हम प्लेन ड्रॉ करेंगे एक।
देखिए, हमने कल किया था ना, जैसे प्लेन ड्रॉ करने मैंने आपको बताया था, वैसे ही हमें इसमें करना है। हमने प्लेन ड्रॉ कर लिया एक, सिंपली जैसे जैसे हमें क्या है, ठीक है, प्लेन ड्रॉ कर लिया। एंगल कितना का है, आपको एंगल यहाँ पे कितना बताया हुआ है, जो एंगल है वो एंगल ऑफ फ्रिक्शन से ज़्यादा है। ये बॉडी है, ये बॉडी का वेट है, यहाँ पे फोर्स पी पी हम यहाँ पे इसलिए ले रहे हैं क्योंकि प्लेन के पैरेलल आपको बोला गया है, एंड ये नॉर्मल रिएक्शन आर और ये आपका एंगल बन रहा है ऐसे, ठीक है, ये एंगल थीटा बन रहा है यहाँ पे, और इसके बीच में जो एंगल बनेगा वो वो क्या बनेगा, अल्फ़ा बनेगा। ये कैसे बनेगा ये मैंने आपको कल बताया था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फोर्स क्या लग रहा है, पी वन, ये बॉडी का वेट है, ये आर है नॉर्मल रिएक्शन, और ये क्या है, ये एंगल अल्फ़ा है। अब फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है तो फ्रिक्शन अपोजिट डायरेक्शन में लगा लगेगा, that is equals to mu R, okay. तो अब हम इसको क्या करते हैं, रिजॉल्व कर देते हैं अलोंग द एक अलोंग द प्लेन और एक perpendicular the plane. Along the plane करेंगे तो क्या आएगा, पी वन है यहाँ पे और यहाँ पे क्या है, म्यू आर। अब देखो ये क्या है, डब्ल्यू, तो डब्ल्यू के कंपोनेंट यहाँ पे क्या बन जाएगा, डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा, और इस डायरेक्शन में क्या बन जाएगा, डब्ल्यू साइन अल्फ़ा। ये हमने इसको रिजॉल्व कर दिया। अब अलोंग द प्लेन देखो पी वन है, म्यू आर है और डब्ल्यू साइन अल्फ़ा है, तो mu R plus W sine alpha किसके इक्वल आ जाएगा, पी वन के इक्वल आ जाएगा। और यहाँ से देखें तो सिर्फ दो ही कंपोनेंट्स है, आर और डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा, तो आर किसके इक्वल आ जाएगा, डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा के। तो आर की वैल्यू हमें निकालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, सीधा डायरेक्ट वैल्यू आ गई हमारे पास आर की क्या, डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा। तो इस वैल्यू को हम यहाँ पे पुट कर देंगे तो पी वन की वैल्यू क्या बन जाएगी, म्यू आर की वैल्यू पुट करेंगे W cos alpha plus W sine alpha, तो दोनों में से डब्ल्यू कॉमन आएगा तो अंदर क्या बच जाएगा, sine alpha plus mu cos alpha. मैंने आपको बताया था कल भी कि म्यू को हम किससे रिप्लेस करते हैं, टेंजेंट लैम्डा से। टेंजेंट लैम्डा को मैं क्या लिख सकती हूँ, sine lambda by cos lambda. यहाँ से कॉस लैम्डा मैंने एलसीएम ले लिया तो ऊपर क्या बच गया, sine alpha cos alpha plus cos alpha sine alpha. ये किसका फॉर्मूला बन रहा है, sine A cos B plus cos A sine B, जो किसके इक्वल होता है, साइन ए प्लस बी के इक्वल होता है। तो मेरे पास पी की वैल्यू क्या आ गई, W sine alpha plus lambda upon cos lambda, which gives the amount of force just sufficient to move the body up the plane. कि अगर हम इस पॉइंट से ज़्यादा फोर्स लगाएंगे तो बॉडी हमारी अप मूव ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट कर जाएगी। ठीक है, ये केस समझ आ गया। अब सेकंड केस में क्या डिफरेंस आएगा कि बॉडी नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट कर जाएगी, नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट करेगी। तो देखिए, देखो let the body be on the point of moving down the plane, कि बॉडी अब उस पॉइंट पे है, इस पॉइंट के बाद वो क्या करेगी, नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट कर जाएगी। तो हमने पी टू फोर्स ले लिया। अब देखिए पी टू फोर्स हम क्वेश्चन में गिवन है कि जो फोर्स है वो पैरेलल लेना है प्लेन के, तो इसी वजह से हमने क्या लिया, let P two be the force required to keep the body at rest. P two वो फोर्स है जिसकी वजह से बॉडी रेस्ट में रह रही है। तो इधर हमारा क्या लगेगा, बॉडी नीचे की तरफ मूव करेगी, तो नीचे की तरफ मूव करेगी तो फ्रिक्शन अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, वो क्या लगेगा, म्यू आर इस डायरेक्शन में, ये आर और ये डब्ल्यू। फिर से यहाँ पे अल्फ़ा, ये दोबारा से क्या बन जाएगा, देखो इसको रिजोल्व करोगे तो क्या बन जाएगा, डब्ल्यू cos alpha और इसको करोगे तो क्या बन जाएगा? डब्ल्यू साइन अल्फ़ा ठीक है? इधर करोगे तो क्या बन जाएगा? डब्ल्यू साइन अल्फ़ा तो डब्ल्यू साइन अल्फ़ा किसकी इक्वल आएगा? P two plus mu R के। किसकी इक्वल आएगा? P two plus mu R की। और यहाँ से किसकी इक्वल आएगा? R is equals to W cos alpha R की फिर से डायरेक्ट वैल्यू आ गई तो आर की वैल्यू को हम इसमें पुट कर सकते हैं। तो P two plus mu W cos alpha is equals to W sine alpha. P two को यहाँ रखोगे W sine alpha minus mu W cos alpha ये बनेगा। फिर दोबारा से क्या करो, इसकी वैल्यू को पुट कर दो, किसकी म्यू की वैल्यू को। म्यू क्या होता है? टेंजेंट अल्फ़ा। देखिए, यहाँ पे किया नहीं हुआ, मैं आपको करके बता देती हूँ। इक्वेशन क्या है आपके पास? P two is equals to W sine alpha minus mu W cos alpha ये है। देखो P two is equals to W sine alpha minus mu क्या होता है? Tangent alpha W cos alpha. P two is equals to W sine alpha minus tangent alpha को मैं क्या लिख सकती हूँ? Sine alpha by cos alpha और इंटू में कॉस अल्फ़ा। ठीक है, और डब्ल्यू तो साथ में चल ही रहा है। तो P two is equals to W sine alpha minus W sine alpha. Just a minute में क्या मिस्टेक म्यू के सॉरी म्यू किसके इक्वल होता है? टेंजेंट लैम्डा के इक्वल होता है। तो यहाँ पे लैम्डा आएगा, ठीक है? लैम्डा आएगा यहाँ पे। अब यहाँ से कॉस लैम्डा को एलसीएम ले लीजिए। कॉस लैम्डा एलसीएम ले लिया। W sine alpha cos lambda minus W sine alpha cos alpha, ये बन जाएगा। तो पी टू किसके इक्वल आ जाएगा? डब्ल्यू बाहर आ जाएगा sine A cos B minus cos A sine B, इसका फॉर्मूला बन जाएगा साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला बन जाएगा। तो sine A minus B upon cos lambda, तो ये किसकी वैल्यू आ जाएगी? पी टू की वैल्यू आ जाएगी। देखिए मैंने बाय मिस्टेक उसको वो लिख दिया था, अल्फ़ा लिख दिया था, लैम्डा आएगा, ठीक है। तो हमने ये वैल्यू आ गई यहाँ से। अब देखो, अब ये क्या कौन सी वैल्यू है कि इस वाली वैल्यू के बाद बॉडी नीचे मूव करना स्टार्ट कर जाएगी, और वो वाली वैल्यू कौन सी है पी वन कि उस वाले पॉइंट के बाद बॉडी ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट कर जाएगी। तो पी टू से पी वन हमारी क्या आ गई, फोर्स की लिमिट्स आ गई। P two and P one के आगे हमारी फोर्स की लिमिट्स आ गई। यही आपको निकालनी थी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या है, to find the limits between which a force must lie in order to keep a body in equilibrium. Limits निकालनी है जिससे फोर्स हमारी जो बॉडी है वो इक्विलिब्रियम में रहे। प्लेन वही रफ इंक्लाइंड है, फ़र्क क्या है इस आर्टिकल में और इस आर्टिकल में, फोर्स उसमें पैरेलल टू द प्लेन था और इसमें क्या है, हॉरिजॉन्टली है। देखिए इसमें क्या फ़र्क रहेगा डायग्राम में, ये ऑब्जेक्ट है, इस पर फोर्स कैसे लग रहा है? वो हॉरिजॉन्टली लग रहा है, यानी कि ये लग रहा है। तो हमारा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन यहाँ लगेगा, बॉडी का वेट होगा डब्ल्यू और ये नॉर्मल रिएक्शन आर, ये एंगल अल्फा और ये एंगल अल्फा। हम रिजॉल्व करते हैं इसको पी वन के अलोंग, पी वन के अलोंग रिजॉल्व करेंगे तो ये क्या बनेगा, पी वन साइन अल्फा, और ये क्या बनेगा, P one cos alpha. W के अलोंग रिजॉल्व करेंगे तो ये बनेगा डब्ल्यू कॉस अल्फा और ये क्या बनेगा, डब्ल्यू साइन अल्फा। ठीक है, अब लगा दो कंपोनेंट्स को रिजॉल्व करते हैं, यहाँ पे क्या है डब्ल्यू साइन अल्फा और क्या है म्यू आर, और यहाँ पे क्या है पी वन साइन अल्फा। तो W one sine alpha plus mu R किसके इक्वल आ जाएगा, पी वन कॉस अल्फा के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, और इसी तरह से इस पे लगाएंगे तो आर किसके इक्वल आएगा, R is equals to W cos alpha plus P one sine alpha. ठीक है, अब आर की डायरेक्ट वैल्यू आ गई तो इस वैल्यू को हम इसमें पुट कर सकते हैं। P one cos alpha is equals to mu as it is, R की वैल्यू पुट कर दी plus W sine alpha as it is. तो पी वन कॉस अल्फा, अब यहाँ पे क्या किया, इसको यहाँ माइनस में लिया है, म्यू की वैल्यू को टेंजेंट लैम्डा पुट कर दिया, टेंजेंट लैम्डा पुट करोगे और उसको साइन कॉस में चेंज करोगे तो चेंज करने के बाद आपके पास ऑटोमेटिकली ये वाली वैल्यू आ जाएगी। इनके अकॉर्डिंग सॉल्व मत करना, खुद से सॉल्व करके देखना, तो वैल्यू क्या आएगी, W tangent alpha plus lambda. ठीक है, अब ये तो केस था कि बॉडी उस पॉइंट पे है कि इस पॉइंट के बाद बॉडी क्या मूव करने लग जाएगी, ऊपर की तरफ मूव करने लग जाएगी। अब दूसरा केस क्या बनेगा कि बॉडी उस पॉइंट पे है, उसके बाद वो क्या मूव करने लग जाएगी, नीचे की तरफ मूव करने लग जाएगी। ठीक है, तो देखिए ये बॉडी है, अब फोर्स बोला है कि हॉरिजॉन्टल लगेगा तो हम हॉरिजॉन्टल लगाएंगे। अब बॉडी मूव तो इधर करेगी ना, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कहाँ लगेगा, इधर लगेगा, इधर साइड लगेगा, वो क्या लगेगा, म्यू आर लगेगा। ये वेट है और ये नॉर्मल रिएक्शन आर है। फिर से इसके कंपोनेंट को रिजॉल्व कर देंगे हम, इधर डब्ल्यू है तो डब्ल्यू के कंपोनेंट क्या बन जाएंगे, डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा, इधर क्या बन जाएगा, इधर इस साइड क्या बन जाएगा, डब्ल्यू साइन अल्फ़ा। इसी तरह से पी टू की बात करूँ तो P two cos alpha, P two sine alpha बनेगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या बन जाएगा, पी टू कॉस अल्फ़ा। ठीक है, अब देखो इसके अलोंग, देखो इस वाली लाइन के अलोंग डब्ल्यू साइन अल्फ़ा है यहाँ पे एक, और यहाँ पे क्या है, mu R plus P two cos alpha. तो डब्ल्यू साइन अल्फ़ा किसके इक्वल हो जाएगा, mu R plus P two cos alpha. और इस वाली लाइन के अलोंग देखेंगे तो आर किसके इक्वल हो जाएगा, R is equals to W cos alpha plus P two sine alpha. ठीक है, ये दोनों पार्ट्स हैं ना यहाँ पे, कौन से कौन से, एक तो डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा है और एक क्या है, पी टू साइन अल्फ़ा है। ठीक है, तो देखिए ये दोनों टर्म्स यहाँ पे आई हुई है। आर की वैल्यू इस इक्वेशन में से निकाल के इसमें पुट कर देंगे दोबारा से, फिर दोबारा से म्यू है तो म्यू को क्या पुट कर देंगे, टेंजेंट लैम्डा, टेंजेंट को साइन कॉस में चेंज करने के बाद आपका आंसर क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। तो यहाँ पे भी आपके पास जो लिमिट्स आ गई वो क्या आ गई, पी वन से पी टू आ गई, पी वन और पी टू दो वैल्यूज आ गई, तो hence P one and P two are the limiting values of the force required to keep the body at rest and which P one is the greatest force and P two is the least force. P one क्या है, ग्रेटेस्ट फोर्स है, और पी टू क्या है, लीस्ट फोर्स है। ऐसी उसमें पी वन क्या है, ग्रेटेस्ट फोर्स है, और पी टू क्या है, लीस्ट फोर्स है। और आई होप आपको समझ में आ रहा होगा।
अब देखिए, अगर आपको ये दोनों आर्टिकल समझ में आ जाते हैं तो ये वाला बहुत ही ईजी बन जाएगा आपके लिए, क्योंकि जो इसमें केस हैं, ये फ़र्स्ट और सेकंड वो इसमें क्या बन के आया हुआ है, ये पूरा का पूरा पूरा का पूरा आर्टिकल बन के आया हुआ है। देखिए कैसे। A heavy body is placed on an rough inclined plane to find the force just sufficient to move the body up the plane, the force acting in a vertical plane through the line of greatest. अब देखिए, इसमें क्या कह दिया आपको कि बॉडी को क्या करना है, बॉडी को क्या करना है, ऊपर की तरफ़ मूव करवाना है। To find the force just sufficient to move the body up the plane. Up plane करवाना है तो अब इसमें भी केस फ़र्स्ट किया था let the body on the point of moving up, और उसमें भी केस फ़र्स्ट किया था let the body on the point of moving up. तो ये दोनों जो केस हैं यही इस आर्टिकल में दिए हुए हैं। इसमें जो फोर्स का फ़र्क था, फोर्स इसमें पैरेलल थी, हॉरिजॉन्टल थी, इसमें फोर्स क्या है आपके पास अलोंग द प्लेन लाई करेगी। ठीक है, देखिए मैंने ये पॉइंट ले लिया, ये फोर्स क्या है मेरी P along the plane lie कर रही है, एंगल थीटा बना रही है, ये वेट है इसका, ये आर है। अब फोर्स इधर की तरफ़ लग रहा है तो फ्रिक्शन इधर की तरफ़ लगेगा, that is mu R. Resolve कर लिया मैंने पी को, तो ये क्या बन गया पी कॉस थीटा, ये क्या बन गया पी साइन थीटा। इसी तरह से डब्ल्यू को कर लिया, ये क्या बन गया डब्ल्यू कॉस अल्फा, और ये क्या बन गया डब्ल्यू साइन अल्फा। दोबारा से कंपोनेंट में रिजॉल्व कर दो इसको। देखो यहाँ पे कौन से कौन से कंपोनेंट लाई कर रहे हैं, आर और पी साइन थीटा, और यहाँ पे डब्ल्यू, तो R plus P sine theta is equals to W. ठीक है, और इस लाइन पे देखें तो W sine alpha plus mu R is equals to P cos theta. ठीक है, तो ये दोनों वैल्यूज़ आ गई। यहाँ से आर की वैल्यू निकाल लेना, W cos alpha minus P sine theta, और ऊपर वाली इक्वेशन में पुट कर देना, फिर दोबारा से म्यू की वैल्यू को पुट कर देना, that is tangent lambda. Tangent lambda को साइन कॉस में चेंज करोगे तो ये वैल्यू वैल्यू आ जाएगी आपकी। अब देखो इतना हो गया। अब हमें ये किस, ये क्या थी, जनरल फोर्स थी ना, प्लेन जो हमारी फोर्स लाई कर रही थी वो जनरल लाई कर रही थी। अब यहाँ पे अगर मुझे निकालना हो पैरेलल के लिए, तो पैरेलल के लिए देखो जो ये फोर्स है ये ऐसे लाई कर रही है, मेरे को मैं कह दूँ कि ये पैरेलल लाई करनी चाहिए, तो पैरेलल के लिए ऐसे हो जाएगी, यानी कि थीटा क्या बन जाएगा, ज़ीरो बन जाएगा, थीटा ख़त्म हो जाना चाहिए। तो अगर मैं थीटा को ज़ीरो पुट कर दूँ यहाँ पे, यहाँ ज़ीरो पुट करूँगी तो क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ W sine alpha plus lambda, यही तो बचेगा। तो फोर्स हमारी कैसे लाई करेगी, पैरेलल लाई करेगी। तो force act along the plane, then theta is equals to zero, so that this. तो हमारी फोर्स कैसे लाई करेगी, पैरेलल, यानी कि अलोंग द प्लेन. आप देख भी सकते हो जब हमारा ये वाला केस था, पैरेलल वाला केस था और मूविंग अप वाला पार्ट था, तो हमारे पास जो पी की वैल्यू आ रही थी वो यही आ रही थी, तो यहाँ से भी यही आ रही है हमारे पास। सेकेंड केस अगर मैं लूँ हॉरिजॉन्टल का, मैं थीटा को क्या पुट कर दूँ, माइनस अल्फ़ा, तो यहाँ पुट करूँगी तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, W tangent alpha plus lambda. और आप यहाँ से भी देख सकते हो कि आपके पास यही वैल्यू आई थी।
ये ठीक है, तो ये दोनों आर्टिकल से ही ये वाला आर्टिकल बनाया हुआ है। अगर ये दोनों आर्टिकल आ जाते हैं तो ये आ जाएगा, अगर आपको ये समझ में आ जाता है तो ये वाला आ जाएगा। अब ये फोर्स निकल गया। अब कल हमने एक आर्टिकल किया था to find the least force किया था ना, तो अगर मैं आपको कहूँ कि इस फोर्स को मुझे लीस्ट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, कोस थीटा माइनस लैम्डा को वन बनाना पड़ेगा। और वो कब पॉसिबल है, जब theta is equals to lambda होगा, क्योंकि थीटा की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो पे होती है ना। तो ये जो आर्टिकल है ना नेक्स्ट, वो यही है, to find the direction and magnitude of least force required to drag a heavy body up a rough inclined plane. इस वाले आर्टिकल को ही एज इट इज़ करना है। और लास्ट में सिर्फ ये पूछा है कि लीस्ट फोर्स कब बनेगी, जब cos theta minus lambda greatest होगा, that is theta is equals to lambda. ठीक है, तो इस आर्टिकल से ये भी हो गया। सिर्फ और सिर्फ हमारे पास ये वाला आर्टिकल रह गया एक। इसमें क्या डिफरेंस है देखिए, to find the force required to support a heavy body on rough inclined plane inclined to the horizontal at an angle. इसमें जो एंगल है वो क्या कह दिया आपको, greater than angle of friction, आपको एंगल ऑफ फ्रिक्शन से बड़ा लेना है वो। The force acting in a vertical plane, force कैसे एक्ट कर रही है, वर्टिकली एक्ट कर रही है through a line of greatest slope to the body. देखिए इस क्वेश्चन को हम करते हैं। ये बॉडी है, इसमें और इसमें क्या फ़र्क है, देखो ये वाला आर्टिकल किया था ना आपने, ये वाला आर्टिकल किया था, इसमें म्यू आर नीचे की तरफ लग रहा था और इसमें म्यू आर ऊपर लगेगा, सिर्फ और सिर्फ ये फ़र्क है इस क्वेश्चन में। हम खुद से देख लेते हैं। ये बॉडी है, फोर्स ऐसे एक्ट कर रही है, तो अब देखिए म्यू आर यहाँ पे एक्ट करेगा, फोर नीचे की तरफ जा रही है ना ये, तो म्यू आर हमारा यहाँ एक्ट करेगा। ये डब्ल्यू है, ये आर है, यहाँ पे एंगल क्या है, अल्फ़ा है, और यहाँ पे एंगल क्या है, थीटा है। पी को रिजॉल्व कर लिया मैंने, तो यहाँ पे क्या बनेगा, पी कोस थीटा, और यहाँ पे क्या बनेगा, पी साइन थीटा। डब्ल्यू को रिजॉल्व करोगे तो यहाँ पे क्या बनेगा, डब्ल्यू कॉस अल्फ़ा, और यहाँ क्या बनेगा, डब्ल्यू साइन अल्फ़ा। अब इसके कंपोनेंट्स लिख लो, क्या बनेंगे, W sine alpha is equals to mu R plus P cos theta, ये तो बनेंगे। देखो W sine alpha is equals to mu R plus P cos theta, और इसके अलॉन्ग देखो, इसके अलॉन्ग बनेंगे R is equals to W cos alpha, ये है यहाँ पे, और यहाँ पे एक और कौन सा है, माइनस पी साइन थीटा। ठीक है, यही है यहाँ पे कंपोनेंट्स। देखिए W sine alpha is equals to mu R plus P cos theta, और यहाँ पे है R plus P sine theta. देखो यहाँ पे आर, यहाँ पे आर है और यहाँ पे पी साइन थीटा लाई कर रहा है, तो ये ऐसे है R plus P sine theta, और नीचे की तरफ क्या लाई कर रहा है, डब्ल्यू कॉस अल्फा। तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या निकल जाएगी, आर की वैल्यू निकल जाएगी W cos alpha minus P sine theta. इस वाली आर की वैल्यू को यहाँ पुट कर सकती हूँ मैं, तो पुट करेंगे तो मेरे पास ये आ जाएगा। यहाँ से डब्ल्यू कॉमन ले लिया मैंने और पी की वैल्यू निकाल दी। यहाँ पे दोबारा से म्यू बन गया, म्यू को sine lambda by cos lambda में चेंज कर दिया, कैंसिल हो जाएगा एलसीएम लेके, और आपके पास पी टू की वैल्यू क्या बन जाएगी, W Sine alpha minus lambda upon cos theta plus lambda, ये वाली वैल्यू आ जाएगी जब आप इसको पूरा सॉल्व करोगे। मैंने सॉल्व करके देख लिया है, आप भी देख लेना, यही एज इट इज़ वैल्यू आएगी। देखो यहाँ पे भी आई हुई है, ठीक है। और यहाँ से भी दो केस निकाल दिए कि जब थीटा को हम ज़ीरो पुट करेंगे तो हमारे पास थीटा की वैल्यू, जब थीटा को ज़ीरो पुट करेंगे तो पी डैश की वैल्यू ये आ जाएगी, तो फोर्स हमारी अलोंग द प्लेन एक्ट करेगी। और जब हम थीटा को माइनस अल्फ़ा पुट करेंगे तो फोर्स की वैल्यू हमारे पास ये आएगी और हमारे पास फोर्स हॉरिजॉन्टली एक्ट करेगी। तो ये आर्टिकल्स सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से समझ में आएंगे जब आपको डायग्राम समझ में आ जाएंगे ना। जो मेन बात आपको ध्यान रखनी है इन आर्टिकल्स को करते हुए वो ये है कि आपको ये चेक करना है कि फोर्स पैरेलल एक्ट कर रहा है, अलोंग एक्ट कर रहा है, हॉरिजॉन्टली एक्ट कर रहा है, कैसे एक्ट कर रहा है, एंगल कैसा है, एंगल एंगल ऑफ फ्रिक्शन के इक्वल है या फिर उससे बड़ा है या फिर उससे छोटा है। अगर आपको ये बातें समझ में आ गई, क्योंकि देखो वेट आर डब्ल्यू ये तो बनाने में कोई मुश्किल नहीं है, डब्ल्यू बनाना आर बनाना, और आपको ये समझ में आ गया कि फोर्स यहाँ लगाना है, फ्रिक्शन यहाँ लगाना है, फ्रिक्शन यहाँ लगाना है, फोर्स यहाँ लगाना है, ये समझ में आ जाएगा तो कंपोनेंट्स अपने आप बन जाएंगे, कंपोनेंट्स बन जाएंगे तो इक्वेशंस बन जाएगी, इक्वेशंस बन जाएंगी तो आर की वैल्यू आ जाएगी, आर की वैल्यू आ जाएगी तो पी की वैल्यू आसानी से आ जाएगी और आपका आंसर आ जाएगा। तो मेन बात आपको क्वेश्चन की स्टेटमेंट समझ में आ जानी चाहिए और उसको समझने के बाद आपको डायग्राम बनाना आना चाहिए, ठीक है। मैंने अपनी तरफ से समझाने की पूरी कोशिश की आपको, बट अगर फिर भी कोई आपको डाउट है, कोई पॉइंट नहीं समझ में आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। See you guys in the next video. Till then, bye bye, take care, keep watching, keep studying.